आप सभी को मेरे YouTube channel my kitchen recipe में स्वागत है। आप सभी ने तो चिकन korma, मटन korma सुना होगा। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी special masala egg korma recipe. ये मसाला korma दिखने में जितना स्वादिष्ट, खाने में उतना ही लजीज। तो इसे एक बार घर पे ट्राई करना तो बनता है। तो यहाँ पर मैंने पाँच अंडे लिया है और इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिए हैं। तो सबसे पहले Egg korma बनाने के लिए हमें अंडे को बॉईल करना पड़ेगा। अब इन सारे अंडे को हम कुकर के अंदर डाल देंगे। साथ में एक गिलास पानी और स्वाद अनुसार नमक। इन अंडों को हम एक सीटी पर उबाल लेंगे। अंडे उबल गए हैं। दूसरी ओर हम साबुत मसाले को रेडी कर लेंगे। एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच मेथी, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच अजवाइन, साथ में चार सूखी मिर्ची। इन सारे खड़े मसालों को हम सूखे कढ़ाई में हल्की हीट पर गर्म कर लेंगे। खड़े मसालों को हमें ज़्यादा देर तक गर्म नहीं करना है। मसाले को हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है। जब मसाले से खुशबू आने लगे, तब इसे हम कढ़ाई से निकालेंगे। इन भुने हुए मसालों को हम ग्राइंडर जार में पाउडर बना लेंगे। तो देखिए, मैंने इसे पाउडर बना लिए हैं। इसी कढ़ाई में डाल देंगे एक कप सरसों का तेल। तेल हाई फ्लेम में गर्म हो जाने के बाद इसमें हम प्याज डाल देंगे। मैंने पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम बारीक से कट कर लिया है। इन प्याज को हम फ्राई करेंगे हाई टू मीडियम फ्लेम में गोल्डन ब्राउन जैसे। तो देखिए हमारी प्याज डीप फ्राई हो गई है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। एकदम गोल्डन ब्राउन जैसे कलर आया है। तो देखिए अंडे ठंडे हो गए हैं। अब इन अंडे का जो छिलका है उसे हम हल्के हाथों से निकाल लेंगे, बिल्कुल इस तरह से जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। तो देखिए मैंने सारे अंडे का छिलका हटा लिए हैं। अब अंडे के चारों साइड में एक चाकू की मदद से छोटे छोटे कट बना लेंगे ताकि अंदर तक मसाले का फ्लेवर भर के जाए। एक दिखा दिए हैं और बाकी इसी तरह से हम बना लेंगे। प्याज फ्राई की हुई बचे तेल में हम अंडे को डाल देंगे और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा देर तक हमें फ्राई नहीं करना है, बस एक मिनट तक ही फ्राई करेंगे। अगर आप चाहे तो अंडे को नहीं फ्राई करेंगे तो भी चलेगा, बट मैं थोड़ा सा इसे फ्राई कर रही हूँ। तो देखिए मैंने सारे अंडे को बस हल्का सा फ्राई किया है। अब इन सारे अंडे को हम एक बाउल में निकालेंगे।
अब इसी तेल में डाल देंगे दो इलायची, दो तेज़पत्ता, चार लौंग, तीन दालचीनी और एक सूखी मिर्ची। इसे हमें तोड़ के डालना है। इसे फ्राई कर लेंगे। एक प्याज को चार टुकड़ों में कट कर लिए हैं। एक इंच अदरक, इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। दस लहसुन की वली। इन सारी चीज़ों को हम पेस्ट बना लेंगे। इन पेस्ट को हम कढ़ाई में डाल देंगे। पेस्ट को हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। पेस्ट फ्राई हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ़ चम्मच मिर्ची पाउडर, हाफ़ चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। मसाले को हम मिला लेंगे। इसमें हम हल्दी नहीं डालेंगे। Egg korma बिना हल्दी के ही बनते हैं। देखिए मसाले का कलर चेंज हो गए हैं और मसाले से तेल भी अलग हो गए हैं। korma को टेस्टी और फ्लेवरफुल बनाने के लिए ग्राइंडर मशीन में कुछ काजू और फोर टेबल स्पून दही को हम पेस्ट बना लेंगे। काजू को पेस्ट करने से पहले आधा घंटे तक पानी में फूलने के लिए छोड़ दीजिएगा, ताकि काजू पेस्ट करते टाइम दाने दाने ना रह जाए, अच्छे से पेस्ट हो सके। काजू को पेस्ट कर लिए हैं, अब इसे हम मसाले में डाल देंगे। मसाले के साथ पेस्ट की हुई दही और काजू को हम मिला लेंगे। पहले जो मैंने साबुत मसाले का पाउडर बनाए थे, उसे हम आधा ग्रेवी में डाल देंगे। इसे हम मिला लेंगे। बाकी साबुत मसाले का पाउडर हम बाद में ऐड करेंगे। इसके साथ आधा प्याज का बेरेस्ता हम डाल देंगे। इसे भी मिला लेंगे और बाकी आधा प्याज बेरेस्ता को हम बाद में ऐड करेंगे korma बन जाने के बाद। मिक्सिंग जार में जो दही लगे हुए हैं, उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के कढ़ाई में डाल देंगे। ग्रेवी में बाहर से पानी नहीं डालेंगे। एट लास्ट इसमें हम ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून चीनी। चीनी को ग्रेवी के साथ मिला लेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो चीनी को स्किप कर सकते हैं। कवर करके ग्रेवी को दो मिनट तक उबालने देंगे। दो मिनट हो गए हैं, अब हम कवर को खोलेंगे और इसमें अंडे डाल देंगे। इसके साथ डाल देंगे पाँच हरी मिर्ची। इसे मैंने बीच से कट कर लिए हैं। इन दोनों चीज़ों को हम ग्रेवी के साथ मिला लेंगे। कवर करके एक से दो मिनट तक ग्रेवी के साथ उबाल लेंगे। तो देखिए हमारा स्पेशल मसाला Egg korma बनके तैयार है। Egg korma को डेकोरेट करने के लिए ऊपर से प्याज बेरेस्ता और भुनी हुई मसाले का पाउडर डाल देंगे, जो मैंने पहले बचा के रखे थे, और कुछ धनिया पत्ता।
आज की recipe आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे चैनल में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए my kitchen recipe के साथ जुड़े रहिए।